तो आज के इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं दोस्तों, एक भाई का जो है गूगल AdSense Disabled हो चुका है, यानी क्लोज हो चुका है। तो वो जो है अब दोबारा चालू होगा कि नहीं होगा, या आगे से आपको अपने गूगल एडसेंस को सेव कैसे रखना है दोस्तों, क्योंकि AdSense Approval लेना बहुत ही मुश्किल है दोस्तों। जब गूगल AdSense Approval मिल जाता है तो उसे सेव भी रखना पड़ता है, नहीं तो मालूम है क्या होता है, वो डिसेबल हो जाता है। और कब डिसेबल होता है, कैसे डिसेबल होता है दोस्तों, कैसे सेफ रखना है, या गूगल एडसेंस जो डिसेबल हो चुका है तो उसे फिर चालू कराया जा सकता है कि नहीं चालू कराया जा सकता है, गूगल एडसेंस से रिलेटेड दोस्तों इस वीडियो के अंदर में आपको जानकारी देने वाला हूं बहुत ही सारा, तो देखते रहना इस वीडियो को अंत तक। अगर ये जानकारी सही लगे तो कर देना इस वीडियो को लाइक। हेलो दोस्त, मेरा नाम रंजीत कुमार, आप देख रहे हो Research Tech News. तो चलिए अब आपसे ज़्यादा टाइम लेंगे नहीं, अब करते हैं शुरू। तो जैसे ही यहाँ आप देख रहे हो दोस्तों कि मैं लैपटॉप के स्क्रीन पे आ चुका हूँ और यहीं से आपको बताऊंगा, ठीक है। तो देखिए गूगल एडसेंस जो डिसेबल होता है या क्लोज होता है तो इसका कारण क्या है? इसका कारण एक ही है दोस्तों, इनवैलिड क्लिक और इनवैलिड ट्रैफिक। इनवैलिड क्लिक वो चीज़ होता है दोस्तों, जैसे कि खुद से ही ये गलती होता है, यानी हम अपने Website को बार बार खुद ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद जो है हमारे Website पे गूगल एडसेंस का ऐड जो चलता है तो उस पर हम क्लिक करते हैं, तो इसी कारण से होता क्या है कि गूगल AdSense Disabled हो जाता है, यानी क्लोज हो जाता है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे डायरेक्ट लेकिन नहीं होता है, पहले जो है आपका 30 दिन के लिए डिसेबल हो जाएगा, यानी पहले आपका जो है एड लिमिट लगेगा, यानी इनवैलिड क्लिक आएगा, इनवैलिड ट्रैफिक आएगा, तो पहले एड लिमिट लगेगा, वो भी 30 दिन के लिए। फिर 30 दिन के बाद ऑटोमेटिक हट जाएगा दोस्तों। फिर उसके बाद होता क्या है कि फिर अगर कुछ गलती हो जाती है इस प्रकार से, तो फिर 30 दिन के लिए होता क्या है कि वो बंद हो जाता है ऐड दिखाना। अब बाकी दोस्तों दो बार अगर आप गलती कर लोगे और तीसरा बार भी अगर आप गलती करोगे तो तीसरा बार में होता क्या है कि गूगल AdSense Disabled हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे अब आपको बता दूं कि अगर गूगल AdSense Disabled हो जाता है तो क्या इसको चालू भी कराया जा सकता है? तो जी दोस्तों बिल्कुल चालू कराया जा सकता है। आप उसी गूगल एडसेंस के अंदर में कहीं पर देखना हेल्प का ऑप्शन होगा दोस्तों, ठीक है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे इस प्रकार से गूगल एडसेंस होता है, ठीक है, और Website पे जो ऐड चलती है तो उस पे जो क्लिक होता है तो उसी के वजह से अर्निंग होता है। लेकिन अगर गूगल AdSense Disabled हो जाए तो यहाँ पे करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे एक आइकॉन दिखेगा क्वेश्चन का, ठीक है, आपको इस पे क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद जो है दोस्तों यहाँ पे क्या है कि एक नया पेज ओपन होगा, देख सकते हो यहाँ पे हेल्प है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि आप जो भी इशू है उसे यहाँ पे सेलेक्ट करके और उसके बाद जो है आप अपना गूगल एडसेंस चालू करा सकते हो, ठीक है। लेकिन कई बार ऐसा होता है दोस्तों कि चालू होता भी नहीं है, ठीक है। यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत सारा यहाँ पे हेल्प का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप जो है इसे चालू करा सकते हो। बाकी दोस्तों चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि अगर ये चालू नहीं होगा तो करना क्या है, ठीक है। अगर ज़्यादा ही कोई गलती कर देता है दोस्तों तो चालू फिर नहीं होता है। अगर थोड़ा बहुत भी गलती अगर होता है, अगर गूगल को लगता है कि फिर से इसका एडसेंस अकाउंट चालू करा दिया जाए तो वो चालू भी कर देगा। लेकिन बहुत बार ऐसा भी होता है कि चालू नहीं होता है। तो यहाँ पे आपको बता दूं दोस्तों, अगर आपका एडसेंस अकाउंट फिर से चालू हो जाए तो अच्छी बात है, या नहीं तो आप दूसरा गूगल एडसेंस का अकाउंट क्रिएट कर सकते हो और फिर उसके अंदर में Website को ऐड कर सकते हो। लेकिन दोस्तों दूसरा बार आपको ऐसा कोई गलती नहीं करना है, ठीक है, जिससे कि फिर आपका गूगल AdSense Disabled हो जाए। बाकी दोस्तों अब आपको बता दूं कि अगर आपका Website ब्लॉगर पे है तो वहां पे जो है इनवैलिड क्लिक और इनवैलिड ट्रैफिक को रोकने का कोई ऑप्शन नहीं होता है। लेकिन अगर आपका Website वर्डप्रेस पे है तो आप जो है बहुत आसानी से इनवैलिड क्लिक और इनवैलिड ट्रैफिक को रोक सकते हो, जिससे कि आपके गूगल एडसेंस पे कोई खतरा नहीं होगा। तो दोस्तों अगर आपका Website वर्डप्रेस पे नहीं है तो आप वर्डप्रेस पे Website बना सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखो ब्लॉगर जो है फ्री है, ठीक है, उस पर सिर्फ डोमेन लेके काम कर सकते हो आप, ठीक है। लेकिन वर्डप्रेस पे होता क्या है कि आपको जो है डोमेन, होस्टिंग और थीम भी लेना पड़ता है, ठीक है, इसका पैसे लग जाता है। अगर दोस्तों आप इतना लगाना चाहते हो, अगर आपको कोई दिक्कत है, ठीक है, Website क्रिएट करने में वर्डप्रेस का, तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Full Course का लिंक दे दिया हूँ, ठीक है। अगर ब्लॉगर पे नहीं है आपका Website तो उस Full Course को देख के ब्लॉगर पे Website क्रिएट कर सकते हो। अगर आपको वर्डप्रेस पे Website बनाना है दोस्तों तो मैं आपका Website फ्री में बना दूंगा, लेकिन आपका जो है पैसा लगेगा सिर्फ डोमेन, थीम और यहाँ पे होस्टिंग का, ठीक है, ये तो आपको लगाना ही पड़ेगा। हाँ, सिर्फ मैं उसका डिजाइन जो है फ्री में कर दूंगा, फ्री में सेटअप कर दूंगा, फ्री में हर चीज़ कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Full Course का जो लिंक मिला हुआ है उसी पे क्लिक करना है आपको, और वहां पे बहुत सारा आपको जानकारी मिलेगा। और उसके बाद अगर आप मेरे से वर्डप्रेस पे Website क्रिएट कराना चाहते हो तो मेरा व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट भी मिल जाएगा, तो उस पर क्लिक करके आप हमसे व्हाट्सअप पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पे चलिए मैं आपका जो Website क्रिएट करूंगा दोस्तों, जैसा मेरा Research Tech News Website है वर्डप्रेस पे, देख सकते हो कि ये जो Website है वर्डप्रेस पे है, ठीक है। तो इसी प्रकार का जो है Website मैं क्रिएट कर दूंगा। चलिए मैं यहाँ पे ओपन करके आपको दिखा देता हूँ विजिट साइट पे, ठीक है, कि ये Website है किस प्रकार का। तो दोस्तों यहाँ पे जो है अभी ओपन होगा। तो जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये ओपन हो चुका है और वर्डप्रेस पे Website बनाने के बहुत सारे फायदे भी है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो कि ये Website इस प्रकार से है, ठीक है। आपको जो है क्या है कि आप मेरे से Website क्रिएट कराओगे तो आपको जो है ये थीम भी दूंगा, ठीक है। अगर आप खुद से Website क्रिएट करोगे दोस्तों तो कोई दिक्कत नहीं, खुद से Website क्रिएट कर सकते हो, नहीं तो आप व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो। नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Full Course का लिंक मिल जाएगा। वर्डप्रेस पे Website बनाने से बहुत फायदा भी है दोस्तों, इतना ही नहीं है कि आप इनवैलिड क्लिक और इनवैलिड ट्रैफिक को रोक सकते हो, ठीक है। ब्लॉगर फ्री है, फ्री में आपको जितना ऑप्शन मिलेगा ब्लॉगर पे उतने ही आप यूज कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे अनलिमिटेड ऑप्शन है। देख सकते हो साइड बार में, इस साइड में कितना सारा ऑप्शन है, हर चीज़ को मैनेज आप कर सकते हो, ठीक है, बहुत सारा चीज़ यहाँ पे। तो चलिए दोस्तों मैं आपको अपने Research Tech News जैसा Website जो है बना के दूंगा। इस पे जो है आप न्यूज, शायरी, Status कुछ भी पब्लिश कर सकते हो, ठीक है। टेक Website के लिए भी ये है, ठीक है, थीम। तो अब मैं आपको क्या बताऊं, इनवैलिड क्लिक के कारण से और इनवैलिड ट्रैफिक के कारण से AdSense Disabled होता है, और अगर नहीं चालू होता है तो आपको दूसरा एडसेंस अकाउंट क्रिएट करके उसमें आपको अपना Website ऐड करना है, या नहीं तो इनवैलिड क्लिक को, इनवैलिड ट्रैफिक को हमेशा के लिए रोकना चाहते हो तो वर्डप्रेस पे जो है आपको आना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप ब्लॉगिंग में पूरे सीरियस हो, कामयाब होना चाहते हो तो। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता दिया हूं कि आपका जो है डोमेन, थीम और होस्टिंग का पैसा लगेगा और मैं उसको फ्री में डिजाइन कर दूंगा, ठीक है, फ्री में सेटअप कर दूंगा। तो अब मैं क्या मैं बताऊं, कितना मैं बताऊं, ठीक है, जो भी बताना था मैं आपको बता दिया हूं। अगर ये जानकारी सही लगा होगा तो इस वीडियो को कर देना है लाइक। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को कर देना है सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करने से ये फायदा होगा कि आगे इस चैनल पे जो भी वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं अगले वीडियो में।